नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Rinky Education में। और आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Jharkhand Police Constable की जो भर्ती आई हुई है उसके बारे में। टोटल उनचास सौ उन्नीस पद हैं, चार हज़ार नौ सौ उन्नीस पद हैं। और आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि इनको अप्लाई करने के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, हाइट क्या चाहिए इनको, हाइट क्या चाहिए इन पोस्टर्स को फिल करने के लिए, और जो इनका एग्ज़ाम होगा इन पोस्टर्स का, मीन्स कि Jharkhand Police Constable का जो एग्ज़ाम होगा उसका सिलेबस क्या रहने वाला है, आयु सीमा क्या होनी चाहिए, सैलरी कितनी मिलेगी, एग्ज़ाम का पैटर्न क्या होगा, इन सभी चीज़ों पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे। बस आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखें। और सबसे पहले हम इसका ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, इसमें नीचे आकर आप यहाँ पे देखेंगे कि जो इसकी फ़ीस कितनी है वो सौ रुपये इन फॉर्म को भरने की। उसके बाद इन्होंने जिला वाइज जो पोस्टर्स का विवरण दिया गया है, जिसमें रांची में कुल सेवेंटी सिक्स पोस्ट हैं, खूंटी में एटी सिक्स पोस्ट हैं, ऐसे चतरा में पचास हैं, कोडरमा में बाईस हैं, हजारीबाग में दो सौ बारह हैं, ऐसे अलग अलग ज़िले में अलग अलग पोस्टर्स हैं। ठीक है, मीन्स कि जिला वाइज इन्होंने यहाँ पे बताया गया है। उसके बाद हम बात करें आगे चलकर इस नोटिफिकेशन में बात करें हम, ये ज़िले वाइज है इनकी सारी। और उसके बाद हम बात करें इन्होंने एज लिमिट के बारे में बताया गया है। और उसके बाद हम प्रतियोगिता का स्तर, ये स्पोर्ट्स कोटे के लिए इन्होंने बताया गया। इसके बाद ये सैलरी के बारे में बताया है कि सैलरी कितनी मिलने वाली है, तो इक्कीस हज़ार सात सौ से बेसिक स्टार्ट होगी और मीन्स कि आपकी मोटी मोटी सैलरी पैंतीस हज़ार के आसपास रहने वाली है। उसके बाद मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थानों से दसवीं कक्षा उत्तीर्ण हो, मीन्स कि दसवीं, अगर आपके पास दसवीं का दसवीं के लिए गृह कारा आपदा प्रबंधन विभाग के अंदर जिला इकाई के अंतर्गत समूह ग के पदों की ये भर्ती है। अगर आपकी दसवीं पास है तो आप इन पोस्टर्स को भर सकते हैं। सैलरी आपको मिलने वाली है वो पैंतीस हज़ार के आसपास मिलेगी, क्योंकि इक्कीस हज़ार सात सौ का बेसिक है। और उसके बाद हम बात करें एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट है अठारह से पच्चीस साल तक। अठारह से पच्चीस साल तक के युवा इस फॉर्म को भर सकते हैं जनरल कैटेगरी के। अगर ओबीसी कैटेगरी है तो सताईस साल तक भर सकते हैं आप इन फॉर्म को। ओबीसी पुरुषों के लिए सताईस वर्ष तक और ओबीसी महिलाओं के लिए अट्ठाईस वर्ष तक और एससी और एसटी के लिए तीस वर्ष तक आप इन फॉर्म को भर सकते हैं। हाइट की बात करें तो हाइट होनी चाहिए आपकी 160 सेंटीमीटर और चेस्ट होनी चाहिए इक्यासी सेंटीमीटर जनरल कैटेगरी के लिए, और अनुसूचित जन, जनजाति और जाति के लिए 155 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए, 79 चेस्ट होनी चाहिए। अत्यंत पिछड़ा वर्ग और पिछड़ा वर्ग के लिए 160 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए और इक्यासी सेंटीमीटर चेस्ट होनी चाहिए। महिलाओं के लिए 148 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए और चेस्ट का माप नहीं किया जाएगा महिलाओं का। उसके बाद हम बात करें आ, उसके बाद जो मेन पॉइंट है हम वो देख लेते हैं। आरक्षण के बारे में यहाँ पे बताया गया है, यहाँ पे जाति प्रमाण पत्र के बारे में बताया गया है और पेज नंबर पंद्रह पे इसमें बताया गया है अनुसूचित जाति और जनजातियों के बारे में और आरक्षण के बारे में बताया गया है पेज नंबर सोलह पे और ऑनलाइन कैसे भर सकते हैं उसके लिए दिशा निर्देश यहाँ पे इन्होंने दिए हैं। और उसके बाद जो इन्होंने परीक्षा के बारे में यहाँ पे आप देखिए, परीक्षा का स्वरूप मीन्स कि कैसे जो इसकी टेस्टिंग होगी। सबसे पहले आपकी परीक्षा तीन, परीक्षा निम्नलिखित तीन चरणों में ली जाएगी, जिसमें शारीरिक दक्षता है, चिकित्सीय जांच है और लिखित परीक्षा है। तो फिजिकल होगा, मेडिकल होगा और लिखित परीक्षा आपकी होगी। शारीरिक दक्षता में आप देखिए तो यहाँ पे आपको वर्णित है कि भाई क्वालिफाइंग परीक्षा है ये, आपको इसका कोई भी अंक then नहीं होगा। जो फिजिकल है ये आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा, इसका भी कोई भी अंक नहीं मिलेगा। उसके बाद मेडिकल है तो मेडिकल आपको यहाँ पे पास करना पड़ेगा। उसके बाद लिखित परीक्षा है और लिखित परीक्षा में आपको इन्होंने विस्तार में आगे चलकर बताया गया है कि दो पत्र होंगे आपके, मीन्स की दो पेपर होंगे और पहला पेपर आपका होगा भाषा ज्ञान का, ठीक है, जिसमें सौ प्रश्न होंगे, एक सौ प्रश्न होंगे, वन हंड्रेड क्वेश्चन होंगे और इसमें भाषा का ज्ञान होगा। निम्नलिखित हिंदी अंग्रेजी में से हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू, संथाली, बंगाली, मुंडारी, मुंडा हो, खुड़िया, इनमें से किसी एक भाषा का भाषा की परीक्षा विकल्पीय आधार पर होगी। आप इन पे कोई भी भाषा चुन सकते हैं, उनकी आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। हंड्रेड मार्क्स का आपका एग्ज़ाम होगा। प्रश्न पत्र दो हिंदी भाषा से संबंधित होगा। इस पत्र के दो भाग होंगे जो कि हिंदी भाषा से संबंधित होगा, जिसमें प्रश्नों की संख्या पचास होगी, जिसमें हिंदी व्याकरण, मुहावरे, लोकोक्तियाँ ये आपको आएंगी। उसके बाद आपकी फिजिकल में देखिए दस किलोमीटर की दौड़ होगी और जो कि साठ मिनट में निकालनी होगी। महिलाओं के लिए पाँच किलोमीटर की दौड़ होगी जो कि तीस मिनट में निकालनी होगी। बस यही मेन चीज़ें होती हैं। दो एग्ज़ाम होंगे, एक भाषा का एग्ज़ाम होगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं, एक भाषा का एग्ज़ाम होगा और एक होगा आपका हिंदी का एग्ज़ाम। तो दो एग्ज़ाम होंगे। भाषा के एग्ज़ाम में आप इनमें से कोई भी भाषा चुन सकते हैं जो पहला एग्ज़ाम होगा। दूसरे जो पेपर में आप हिंदी का ही होगा जिसमें पचास परसेंट होंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही।